एएनएम सिस्टर को मेरा नमस्कार और साथ ही आप लोगों को रक्षाबंधन की ढेर सारी शुभकामनाएँ भी। जैसे कि हमने आपको पिछले चार पांच क्लासेस जो आपका हुआ है उसमें हम लोग मिडवाइफरी का थ्योरी क्लास देख रहे थे। उसमें हमने बहुत कुछ जाने थे, जैसे कि आपको प्लेसेंटा के बारे में बताए थे, फ्लेवन ट्यूब के बारे में बताए थे, उसके बाद और भी जो उन उससे रिगार्डिंग जो VVI question बन रहे हैं वो सारे कुछ हमने डिटेल्स में विथ फिगर के साथ आपको पिछले जो थ्योरी क्लास थे उसमें समझा चुके हैं। और जिसका भी क्लास वो मिस हुआ है वो लोग क्लास ज्वाइन कर लीजिए। और इसके लिए अभी आपका रक्षाबंधन का महा ऑफर दिया जा रहा है, इतने कम में आपको क्लास और नोट्स मिलेंगे, आपको सारा कुछ बताते हैं। इसके लिए आप लोग इस नंबर पर कॉल करके व्हाट्सअप करके क्लास में ऐड हो जाइए। जो आपका थ्योरी क्लास छूट गया है वो भी आपको मिल जाएंगे। और आज से आपका जो VVI question है उसका क्लास अब कंटिन्यू होंगे। डेली हम लोग फिफ्टी क्वेश्चन के अराउंड क्वेश्चन देखेंगे। और इस नंबर पर कॉल करके व्हाट्सअप करके क्लास ज्वाइन कर लीजिए। आपका जो फी है अभी मात्र एक सौ निन्यानवे रुपया कर दिया गया है। इसमें दोनों चीज़ मिलेगा, क्लास भी मिलेंगे और आपको पीडीएफ मिलेगा। ये आपका ऑफर सीमित है, रक्षाबंधन के अवसर पर आपको ऑफर दिए जा रहे हैं, तो आप लोग जल्दी से क्लास ज्वाइन कर लीजिए। चलिए हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, जो भी VVI question और सबसे ज़्यादा आपके एग्जाम में पूछे जाने वाला टॉपिक मिडवाइफरी ही है और इसको हम लोग अच्छे से कवर करेंगे। और भी जहाँ पर थ्योरी की ज़रूरत पड़ेंगे वहाँ पर हम आपको ज़रूर थ्योरी वाला सेक्शन लाएंगे। और आपको जब डाउट क्लास की ज़रूरत होंगे तो नेक्स्ट संडे से आपकी डाउट क्लासेस प्रोवाइड किए जाएंगे। तो जितना अधिक हो सके आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, उतने आप लोगों के लिए बेहतर होंगे, क्लासेस कम छूटेंगे। तो क्वेश्चन मेरा कह रहा है कि अम्बिलाइकल कार्ड की लंबाई क्या होती है। इसमें बहुत सारा कुछ आपको देखने को मिलेंगे। अम्बिलाइकल कार्ड की लंबाई क्या होती है, वजीना की लंबाई क्या होती है, फ्लूपन ट्यूब की लंबाई क्या होती है, इस तरीके से बहुत सारा कुछ आपको इस टॉपिक में देखने को मिलेंगे। और बहुत ही अच्छा टॉपिक है, इंटरेस्टिंग टॉपिक भी है और साथ ही आपका सबसे ज़्यादा स्कोरिंग टॉपिक भी है। और आपका जब आप जॉब में जाएंगे तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा यूजेबल टॉपिक भी है, इसलिए इस टॉपिक से ज़्यादा आपका क्वेश्चन रहते हैं। और हार्ड बिल्कुल भी नहीं है, ये आप लोग माइंड से ज़रूर निकाल दीजिएगा कि ये हार्ड बिल्कुल भी नहीं है। आपको बहुत इजी वे में हम आपको समझाएंगे, बताएंगे और आगे के क्लासेज में भी और सारे कुछ आपको आसान होते चलेंगे।
तो अम्बिलाइकल कार्ड की जो समान लंबाई होती है वो 50 सेंटीमीटर होती है। और ये मतलब यूनिट याद रखिएगा, मीटर में नहीं सेंटीमीटर में। इसको मीटर में अगर दिया रहेगा तो 50 सेंटीमीटर कितना हो गया, इसको एक हज़ार से भाग दे देंगे तो मतलब दो, मतलब जीरो पॉइंट फाइव मीटर होगा, ठीक है। लेकिन सेंटीमीटर में अच्छा रहेगा, बेहतर रहेगा, सेंटीमीटर में ही वैसे आपका ऑप्शन भी रहेगा। तो कितना होता है, 50 सेंटीमीटर होते हैं। और ये सब आप लोग कुछ ऐसे क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आते हैं, जैसे रिप्रोडक्शन से आ जाते हैं इसमें, इस टॉपिक में, तो वो भी हम आपको बता चुके हैं। आ, उसके बाद आ, मेल और फीमेल का जो कह सकते हैं प्रजनन अंगक होते हैं, वहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं, वो भी हमने आपको डिटेल्स में बता रखे हैं। आ, और जहाँ फ्लेवन ट्यूब के बारे में बताए, और भी का जैसे कि यदि हम अंडाशय, गर्भाशय, उसके बाद और यदि हम बात करें तो आपका प्लेसेंटा, इनसे भी अच्छे क्वेश्चन मिलते हैं, तो उसके बारे में और भी बहुत डिटेल्स में हमने आपको बता रखे हैं, तो वो क्लासेज आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा। कह रहा है गर्भ के अंदर शिशु की मृत्यु एक्सरे में क्या दर्शाता है? आप सबको पता है कि बहुत सारे ऐसे केसेज आपके पास भी आते होंगे जो संविदा पर अभी वर्क कर रहे हैं या जो अभी नहीं गए हैं। आपने ट्रेनिंग के दौरान आपको हॉस्पिटल में लगाया जाता था, तो उस समय आपने देखे होंगे कि गर्भ के अंदर बहुत सारा शिशु मृत्यु पाए जाते हैं। तो एक्सरे में जब एक्सरे करता है तब कैसे पता चलता है, क्योंकि गर्भ के अंदर है तो आप तो ऐसे पता नहीं कर सकते कि जिंदा है या मरा हुआ है, तो एक्सरे के माध्यम से ही पता चलेंगे, क्योंकि आपको पता है कि एक्सरे के माध्यम से अंदर का भी चीज़ें पता चल जाती हैं। तो मतलब कि वो उसमें एक रे होता है जिससे कि वो हमारे त्वचा के अंदर पार कर जाता है, जिससे कि उस आकृति में बनता है, जिससे सारे कुछ क्लियर हो जाते हैं। तो वही आपसे पूछ रहे हैं कि गर्भ के अंदर शिशु की मृत्यु एक्सरे में कैसा दिखाता है, मोन्स्टर की स्थिति या बुद्धिता स्थिति या हाइड्रोसिफेलिक या किस तरीके का आकार लेता है या कैसे दिखता है, तो किस प्रकार किस प्रकार से होते हैं, तो हाइपरफ्लेक्शन ऑफ स्पाइन, मतलब कि इस तरीके से वह दर्शाता है। कैसे, मतलब ये कह सकते हैं कि साइंटिफिक नेम है, डॉक्टर की भाषा में बोले जाने वाला एक साइंटिफिक नेम है, जो कि हाइपर फ्लेक्शन ऑफ स्पाइन की तरफ वह क्या करता है, एक्सरे में दर्शाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि बहुत ही अच्छे से हम आपको बहुत ही इजी वे में लेकर चलेंगे, क्योंकि इस टॉपिक को हम आप हमको बहुत इजी बनाना है आप लोगों के लिए, क्योंकि आप आप लोगों के मन में यह है कि ये टॉपिक थोड़ा कठिन है, लेकिन हम आपको आ, लास्ट तक प्रूव करा देंगे कि ये टॉपिक उतना ही अच्छा है जितना इससे स्कोरिंग मिलता है, और आपको उतना ही समय देना पड़ेगा इस टॉपिक में। इस टॉपिक भी हम लोगों का थोड़ा चलेंगे, अगर बीच में आप लोग ज़्यादा उब जाएंगे तो बीच में चेंज भी करेंगे, लेकिन ये लंबा टॉपिक है, क्वेश्चन भी इसमें ज़्यादा हम लोग करेंगे। अगला है कि लियोटीनाइसिंग हार्मोन में सहायक है। लियोनिटाइसिंग जो हार्मोन होती है वह किस चीज़ में सहायक होता है? बहुत सारा हार्मोन होता है, किसका क्या वर्क है वो सारे कुछ धीरे धीरे आपको पता चल जाएगा।
तो लियोटिनाइसिंग जो हार्मोन होती है वह किस चीज़ में सहायक होता है? तो ये ओवम के परिपक्व परिपक्व बनाने में। ओवम कहाँ होता है ये हम आपको दिखा चुके थे और हम, हम आपको फिर से यहाँ पर दिखा देते हैं। ओवम मतलब कि कैसे होते हैं, कहाँ मतलब उसका आ, ए, मतलब कि वहाँ कहाँ पर वो स्थित होते हैं, इसका क्या फंक्शन है। वैसे हम थ्योरी क्लास में आपको बता दिए थे, फिर भी हम एक बार आपको वहाँ पर ले चलते हैं। क्लास नहीं किए हैं, जैसे कि हम लोग रिप्रोडक्शन चैप्टर जो पढ़ रहे थे, जिसमें कि हम लोग मेल और फीमेल दोनों के ऑर्गन के बारे में डिस्कस किए थे कि जो फर्टिलाइजेशन में वर्क करते हैं या जो आ, मतलब निषेचन की क्रिया में भाग लेते हैं, वो सारे के बारे में हम लोग डिटेल्स में जानेंगे। और इसी सबसे आप लोगों का आ, सारा क्वेश्चन आपको इस टॉपिक में ज़्यादातर देखने को मिल रहे हैं। तो जैसे कि यहाँ पर फ्लोपन ट्यूब है, इस तरीके से फ्लोपन ट्यूब जुड़ा रहता है और दोनों भाग में होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये मतलब कि ये भी है, इस साइड भी रहता है, इस साइड भी रहता है। ये दोनों क्या है, फ्लेपन ट्यूब होता है। इसको यूटेरस कहा जाता है। ये ओवरी होते हैं, दो ओवरी होते हैं, अंडाशय जिसको बोलते हैं, ये मतलब कि दो अंडाशय होते हैं। उसके बाद इसको कर्वेक्स होते हैं और वजीना आप लोग जानते ही हैं। उसके बाद यदि मेल और, और मेल के ऑर्गन की बात करें तो उसमें भी इस तरीके से उसका सारा कुछ होते हैं और का इसका क्या फंक्शन है उसके बारे में भी हम लोग डिटेल्स में जाने थे इस थ्योरी क्लास में। तो आप लोग वो वाला क्लास ज़रूर देख लीजिएगा और जो क्लास ज्वाइन किया है उसको तो सारा कुछ प्रोवाइड कर ही दिया है। जहाँ पर जो चीज़ की ज़रूरत होंगी वो हम वहाँ पर डिटेल्स में आपको बताएंगे भी, ठीक है। तो क्या हम लोग जाने थे कि लियोटाइसिंग जो हार्मोन होती है वो ओवम को परिपक्व बनाने में क्या कहता है, सहायक करता है। ओवम मतलब कि स्पर्म को लाने में क्या होती है, आ, उस मतलब कि रास्ते से आते हैं, ठीक है। इसके बाद यदि हम बात करें, अगला क्वेश्चन का है कि मासिक धर्म कितने दिनों पर होता है, क्योंकि ये मतलब कि प्रत्येक वोमेन कर लीजिए, गर्ल कर लीजिए, उसमें मतलब कि होते हैं मासिक धर्म, तो कितने दिनों पर होते हैं, तो ये जनरली अट्ठाईस दिनों पर होती है। इससे जो होने वाले कह सकते हैं कि कठिनाइयाँ होते हैं, उससे बचने के लिए क्या कुछ होते हैं, जैसे बहुत को बहुत सारे कह सकते हैं एडवर्टाइजमेंट में भी आप लोगों को दिखाते होंगे कि जो आपने जैसे कि एक फिल्म भी उस पर बना था कि उसके दौरान मतलब कि मासिक धर्म के दौरान क्या कुछ यूज करना चाहिए, जैसे कि उसमें जो बताया गया था कि डायपर या और भी बहुत सारे नामों से जानते हैं, तो वो सब यूज किए जाते हैं, जैसे कि इन्फेक्शन या बहुत कुछ से बचा जा सकता है। और ये सब आपको सलाह मशवरा जब आपके पास पेशेंट आएंगे तो वहाँ पर आपको देना भी पड़ेगा। ये सब चीज़ें आपको जानते भी होना चाहिए, क्योंकि इन्हीं सब चीज़ों को आपको वहाँ पर जब आपकी जॉब लगेंगे तो वहाँ पर देखने को मिलेंगे और इन्हीं सब इंस्ट्रक्शन आपको मतलब कि देना होता है। और भी बहुत सारे वर्क होते हैं, आप लोग जैसे कि वर्क किए भी होंगे, आपको ट्रेनिंग के दौरान मिला भी होगा मौका, और बहुत सारा अभी कर भी रहेंगे।
हालाँकि वाइनोवीलर ट्विंस का विकास होता है। अभी हम लोगों ने देखे थे कि वाइनोवीलर ट्विंस के मतलब कि फिगर में दिखाए थे कहाँ पर होता है। तो ये कह रहा है कि वाइनोवीलर ट्विंस में विकास होता है, क्या चीज़ का विकास होता है? इसमें मतलब कि दो ओवम होते हैं और दो शुक्राणु, मतलब ये दोनों का कहाँ होता है, वाइनोवीलर ट्विंस में ही विकास होते हैं। उसके बाद धीरे धीरे जो फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया होता है इन्हीं सब प्रोसेस के बाद होते हैं। तो वाइनोवीलर ट्विंस जो होती है उसी में दो ओवम और दो शुक्राणु का क्या होता है, विकास होता है। अगला कह रहा है कि ईडीडी का अर्थ क्या होता है, मतलब ये शॉर्ट नाम है, इसका अर्थ आपसे पूछे जा रहा है, मतलब कि इसका अर्थ क्या होता है। तो ईडीडी का शाब्दिक अर्थ कर लीजिए या सीधा अर्थ बोलिए, तो इसका क्या अर्थ होता है, प्रसव का संभावित तिथि। मतलब ईडीडी आपसे पूछा जाए तो आप समझ जाइएगा कि प्रसव का जो संभावित तिथि है उसको क्या कहता है, ईडीडी कहते हैं। प्रसव क्या होता है इसको बताने की जरूरत नहीं, आप सबको पता है, ठीक है। ईडीडी का क्या अर्थ होता है ये आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि प्रसव तो सबको पता है। तो ईडीडी मतलब कि जो प्रसव की संभावित तिथि होती है, जैसे कि आपको पता चलेगा कि इस मंथ में इस वीक में प्रसव होंगे, तो वो मतलब कैसे पता चल पाएगा जब जांच के लिए आते हैं, तो ईडीडी के माध्यम से उसी के तात्पर्य से ये पता, संभावित तिथि का पता चल पाता है। अब ये मत कहिएगा कि इससे मतलब लगाया गया तो मतलब उस दिन नहीं हुआ, एक दो दिन का अंतर आ गया, क्योंकि इसमें स्पष्ट लिखा है कि संभावित बताता है, मतलब कि एग्जैक्ट नहीं कि उसी दिन। हाँ, जो अनुभवी रहेंगे वो बता देंगे ये उससे मतलब कि ये जैसे कोई डॉक्टर बहुत ज़्यादा अनुभवी हो जाते हैं तो एग्जैक्ट डेट भी बता सकते हैं। उसके बाद है कि कोरियोनिक जो गोने गोनेडोट्रोफिन उत्पन्न होता है वो कहाँ पर उत्पन्न होता है? तो ये जो उत्पन्न होती है ये साइटो साइटोट्रोफ ट्रोफोब्लास्ट में ये उत्पन्न होता है। कहाँ होता है? साइटोट्रोफोब्लास्ट में ये उत्पन्न होता है। तो कहाँ पर होता है? साइटोट्रोफोब्लास्ट में। इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बहुत इजी है, इसका आंसर आप सबको पता भी होगा I think. कह रहा है कि प्रसव संबंधित संकटावस्था के लिए उदाहरण क्या है? प्रसव के समय क्या संकट अवस्था आ सकती है, क्या क्या ऐसा सिचुएशन आ सकती है जो कि प्रसव के लिए मतलब नहीं होना चाहिए, वो संकट की अवस्था ला सकता है। गर्भाशय में सूजन आ जाना, या प्रातः वमन, या गर्भाशय का फट जाना, या गर्भाशय में अमीनिया। ये आपको पता है कि अमीनिया क्या होता है, मतलब अत्यधिक हानिकारक आ, होते हैं, लेकिन वो मतलब कि क्या होता है कि उसको तुरंत यूरिया में कन्वर्ट कर दिया जाता है। इसलिए जब हम पेशाब करते हैं तो उसके माध्यम से डायरेक्ट अमोनिया नहीं लगता है, यूरिया के फॉर्म में बाहर निकलता है, ठीक है। ये ये सब हम लोग वहाँ पर भी यूरिन के जहाँ पर डिटेल्स जानेंगे वहाँ पर उसके बारे में हम लोग और भी डिटेल्स में इसके बारे में जानेंगे। जैसे कि आप लोग जैसे जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी है उसमें भी देखते होंगे कि किसी जगह ज़्यादा पेशाब किया जाता है लगातार, मतलब दीवार पर ही, तो उसका कलर आप पीलापन या उसका कलर देखते होइएगा कि चाहे कोई किसी भी चीज़ पर, तो वो उस रंग में ढलने लगता है पीलापन में, तो वो किसका मतलब अमोनिया का ही उसमें मात्रा होती है। तो लेकिन ये क्वेश्चन मेरा नहीं है, क्वेश्चन कर रहा है कि प्रसव संबंधित संकटावस्था के लिए क्या उदाहरण है, तो उसके लिए उदाहरण क्या है, तो गर्भाशय का फट जाना एक संकट का अवस्था प्रसव के संबंध में हो सकता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आपका हो जाएगा। यदि और आपको कुछ लग रहा होगा कि हमें और डिटेल्स में कोई क्वेश्चन में जाना चाहिए तो वो आप लोग कमेंट्स में बोल सकते हैं, या जब डाउट क्लास आपके रखेंगे तो वहाँ भी आप लोग कर सकते हैं। अगला है कि मासिक धर्म के साथ ज़्यादा दर्द है, मतलब कि मासिक धर्म के साथ ज़्यादा दर्द कहाँ मतलब क्या होता है, जैसे कि इसमें आपका ऑप्शन दिया है मीनोफॉज या मीनोरेजिया या एमेनोरिया या डिस्मिनोरिया। तो मासिक धर्म के साथ ज़्यादा दर्द क्या है, डिस्मिनोरिया ही मासिक धर्म के साथ ज़्यादा दर्द है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ का पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि सिफिलिस का कीटाणु, जो सिफी, सी, सिफिलिस का जो कीटाणु है वो मतलब क्या होते हैं या किसमें होते हैं, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ट्रोपिमा पैलिडियम में। क्या होता, कहाँ होता है, सिफो, सिफिलिस का कीटाणु ट्रोपी, ट्रोपोनीमा पैलेडियम में होते हैं। सब कीटाणु सब जगह तो होता नहीं है, तो ये कहाँ पर होता है, तो ट्रो, ट्रोपोनीमा पैलेडियम। कुछ नाम थोड़ा कठिन लगते हैं इसलिए आप लोगों को थोड़ा सा लगने लगता है कि थोड़ा कठिन है, ऐसा नहीं है, एक दो बार उसको उच्चारण करिएगा अच्छा से आने लगेगा। कह रहा है कि सामान्य एफ एच एस है, मतलब कि सामान्य एफ एच एस कितना माना जाता है, ये आप लोगों को मेजर करना होता है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि सामान्य नॉर्मल कितना होगा, स्वास्थ्य जब है तब कितना रहेगा, या उसका मतलब कि सामान्य से अधिक है तब क्या होता है। तो ये आपको मतलब जो नॉर्मल होती है, जो रीडिंग आते हैं इक्विपमेंट में, वो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। जैसे बीपी ही आपको चेक करने बोला जाए तो उसका क्या होती है, तो वो भी हम आपको बताएंगे। तो जो एफ एच एस, क्योंकि आपको बहुत सारे डिवाइस से वहाँ पे इक्विपमेंट पे वर्क करने होते हैं, क्योंकि आप लोग का जो सीनियर दीदी वर्क कर रहे होंगे उनसे आप पता कर सकते हैं। सामान्य एफ एच एस जो होती है वो कितना होते हैं, तो ये आपका एक सौ बीस से एक सौ चालीस पर मिनट होते हैं। कितना होता है, एक सौ बीस से एक सौ चालीस पर मिनट समान एफ एच एस होते हैं। इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन कर रहा है कि आठवें सप्ताह से अत्यधिक रक्त संवहन के कारण योनि मार्ग में लेटरल फोर्निसेस में बढ़ती हुई धड़कन महसूस की जा सकती है, तो उसे क्या कहते हैं? तो उस अवस्था को क्या कहा जाता है? तो उस अवस्था को ओसिएंडर चिन्ह कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ओसिएंडर चिन्ह कहा जाता है। और इसके बारे में हम लोग डिटेल्स में जाने भी थे, योनि के बारे में, फ्लेपन ट्यूब और भी बहुत सारा कुछ थे, उसके बारे में हम लोग थ्योरी क्लास में जाने भी थे। अगला कह रहा है कि डिलीवरी का संभावित तिथि ईडीडी की गणना, जैसे कि आपने इससे पहले क्वेश्चन में देखे थे कि ईडीडी से प्रसव की एग्जैक्ट तिथि पता चलता है, तो वही कह रहा है कि डिलीवरी की इससे पहले यही इसी पर क्वेश्चन आए थे, तो वही क्वेश्चन का अलग तरीके से पूछा गया, अलग मोड में, कि डिलीवरी की संभावित तिथि ईडीडी की गणना हेतु किस रूल का यूज किया जाता है। जैसे कि प्रसव का लीजिए, डिलीवरी का जो एग्जैक्ट तिथि बताता है वो किस रूल पर आधारित है होता है, क्योंकि ये सब तो सब कुछ अपने मतलब की थ्योरी अपने रूल पर का वर्क करता है, तो ये किस रूल पर वर्क करता है ये आपसे पूछे जा रहे थे। जिस साइंटिस्ट के द्वारा दिए गए होंगे उसी के रूल पर ये वर्क करेंगे, या पूछा जाए कि ये किसके द्वारा दिया गया तो ये भी आप बता सकते हैं। तो ये किस रूल पर वर्क करता है, तो ये आपको नियोग्लेस, नियोग्लेस रूल पर वर्क करता है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और आपको ये पता होना चाहिए क्योंकि दो बार क्वेश्चन आ चुका है कि ईडीडी से हम लोग डिलीवरी जो प्रसव की तिथि होती है, जो संभावित तिथि होती है, उसका हम लोग आकलन करते हैं या पता लगाते हैं जो संभावित तिथि होती है, ठीक है। और ये किस रूल पर वर्क करता है, तो नियगेल्स रूल पर ये वर्क करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, प्लेसेंटा प्रीविया। प्लेसेंटा के बारे में हम लोग बहुत कुछ जाने थे, इसका क्या फंक्शन है, इसका क्या वर्क है, इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, इन सब चीज़ों को लगभग हमने पंद्रह से बीस पॉइंट के आसपास में सिर्फ इसके बारे में बताए थे, प्लेसेंटा के बारे में ही बताए थे, उसमें हिंदी में उसका क्या नाम होते हैं ये भी बताए थे, सारा कुछ हमने आपको उस क्लास में बता रखे हैं। वो क्लास आपका मिस हो गया है तो वो ज़रूर देख लीजिएगा, और जो क्लास ली है उसको आ, सारा कुछ मिल ही रहा होगा, जो छूट गया वो भी मिल रहे हैं, मिल गए होंगे। जो भी क्लास ज्वाइन करिएगा उसको मिल जाएगा, उसके लिए चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अभी नए बैच का ज़्यादा दिन हुआ नहीं है, लगभग चार से पाँच ही क्लास आपका छूटा हुआ है। बहुत सारे स्टूडेंट ने ज्वाइन किए हैं, तो बहुत सारे स्टूडेंट अभी वेट कर रहे हैं कि बहाली आएगा तब हम तैयारी करेंगे। तो वो आप लोग तीस मार खा अपने आप को मत समझिए कि हम बहाली आएगा तो एक से दो महीना में तैयारी कर लेंगे, तो रिजल्ट भी आपको उसी अनुसार आएगा। फिर बाद में नहीं कहिएगा कि मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ और फिर से हम पढ़ेंगे, क्योंकि फिर बहाली आने में समय लगेगा।
क्वेश्चन कर रहा है कि प्लेसेंटा प्रीविया में योनि की जांच नहीं करने का कारण क्या होती है? जब प्लेसेंटा प्रीविया में योनि की जांच नहीं करने का क्या प्रमुख कारण हो सकता है? इन्फेक्शन या रक्त स्राव या थकावट या प्रेसिपिटेट लेबर। तो किस कारण से मतलब जांच नहीं किया जाता है? तो ये आपको रक्त स्राव मतलब रक्त स्राव के कारण जांच नहीं किया जाता, प्लेसेंटा प्रीविया में योनि की जांच नहीं किए जाते, यही इसका मुख्य रीजन होते हैं। इसके बारे में और भी डिटेल्स अब आपको जानना है तो प्लेसेंटा के बारे में, क्योंकि इसका बहुत ही वर्क है, तो वो आप लोग जो थ्योरी वाला क्लास है वहाँ पर आप लोग मतलब कि वहाँ से जान सकते हैं। और वैसे हम आपको बता भी सकते हैं प्लेसेंटा के और भी डिटेल्स के बारे में, जैसे कि तो ये आपका प्लेसेंटा यहाँ पर होते हैं जब गर्भाशय में बच्चा होते हैं तो यहाँ पर प्लेसेंटा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसका बहुत सारा वर्क होता है। ये आपको नाभिक नाल से जुड़ा हुआ है, इसीलिए इसका नाभिक नाल भी नाम दिया जाता है। जैसे कि यदि आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन में कह रहा है कि गर्भाशय में जो भ्रूण का पोषण प्रदान करने वाला, मतलब गर्भाशय में जब बच्चा रहता है तो प्लेसेंटा, प्लेसेंटा का नाल ही नाम है, क्योंकि ये नाभिक नाल से जुड़ा होता है, इसी को हिंदी में नाल भी बोलते हैं। तो ये प्लेसेंटा जो होते हैं, जब बच्चा गर्भाशय में पल रहा होता है तो वहाँ पर वो पोषण पहुँचाने के कार्य करता है, पोषण जो ऊतक होते हैं मतलब कि पोषण प्रदान करते हैं। साथ ही माँ के बॉडी से एंटीबॉडी भी वहाँ पर डेवलप करते हैं ताकि कोई भी रोग उसमें प्रवेश न कर सके, बच्चा को हानि न पहुँचा सके। और भी इसके बारे में बहुत सारा डिटेल्स यहाँ पर लिखा गया था, जो भी जो कि प्लेसेंटा ही बच्चे जो गर्भाशय में होते हैं तो वहाँ पर ऑक्सीजन पोषक तत्व पहुँचाने का कार्य करते हैं, साथ ही कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालता है और भी जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं उसको बाहर निकालता है। तो इस तरीके से इनका मतलब कि बहुत सारा फंक्शन थे, इन सबको हमने डिटेल्स में जाने भी थे। तो फिर हम लोग आते हैं वही अपने क्वेश्चन पर, जान चुके हैं और बहुत सारे डिटेल्स में हम आपको बताते हुए चल रहे हैं। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माँ का दूध बढ़ाने में मतलब कि दवा, मतलब माँ का जो दूध होता है, बहुत सारे जो गर्भवती महिला होती है जो बच्चा के जन्म देने के बाद उसमें पर्याप्त मात्रा में दूध नहीं आते हैं, तो उस समय उसको बढ़ाने के लिए कौन, मतलब दूध को बढ़ाने के लिए कौन सी दवा दिए जाते हैं, तो कौन सा दवा दिया जाता है? तो ये आपका मेटोक्लो, जो मेटोक्लोपारामाइड होती है, इस नाम के दवा मतलब कि माँ के दूध को बढ़ाने का कार्य करता है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन कर रहा है, एक गर्भवती स्त्री को रात में उंगलियों में चुभन व दर्द महसूस होता है, इस दशा को क्या कहा जाता है? जब एक गर्भवती महिला होती है, जब गर्भ धारण करती हैं तो उसके उंगल रात में उसकी उंगलियों में चुभन और जो दर्द होता है महसूस होता है, तो मतलब इस दशा को, इस स्थिति को क्या कहा जाता है? तो उस स्थिति को कार्पल ट्विंस सिंड्रोम्स कहते हैं। किस नाम से जानते हैं? तो कार्पल ट्विंस सिंड्रोम्स के नाम से इसको जानते हैं। जब डॉक्टर के कार्पल ट्विंस सिंड्रोम मतलब की है स्थिति है, तो आप समझ जाइएगा कि क्या कुछ स्थिति है। ठीक है, ये सब टेक्निकल नेम होते हैं, तो इस तरीके से आपको ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए। अगला कह रहा है कि गर्भवती स्त्री के माथे और गाल पर होने वाला परिवर्तन, जब स्त्रियाँ गर्भवती धारण करते हैं तो उसके माथे और गाल पर भूरे और लाल रंग के धब्बे का क्षेत्र जो बनने लगती हैं उसको क्या कहते हैं? उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कोरियाजमा ग्रेविडेरम कहे जाते हैं। क्या कहा जाता है? तो क्लोआजमा ग्रेविडेरम कहे जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ठीक है, हालांकि गर्भाशय में सर्विक्स का मुलायमपन को कहते हैं। सर्विक्स कहाँ होते हैं, गर्भाशय क्या होता है, वो सब हम आपको बताए हुए हैं। तो गर्भाशय में सर्विक्स का मुलायमपन को क्या कहा जाता है? तो गर्भाशय में सर्विक्स के मुलायमपन को चैडविक्स साइन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो चैडविक्स साइन उसको कहे जाते हैं। तो इस तरीके से हम लोग का आज की क्लास रखते हैं यहाँ। आगे क्लास में और भी पच्चीस तीस क्वेश्चन आगे क्लास में भी कंटिन्यू करेंगे। कल के क्लास में ज़्यादा क्वेश्चन नहीं होंगे। आज हम फिर से आपको रिमाइंड करके सारे थ्योरी पर ले गए थे, सारे कुछ फिगर दिखाए थे, और जहाँ पर ज़रूरत होंगे वैसे हम चलते चलेंगे, आपको सारा कुछ बताते भी चलेंगे, साथ ही हमारा जो क्वेश्चन है वो भी होता चलेगा। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। नए जो आपका क्लासेज होंगे उसमें हम लोग आगे की क्वेश्चन कंटिन्यू करेंगे।